Rajesh Jain स्वागत करती हूँ Oriflame की दुनिया में। आज का टॉपिक है मेरा Wellness एंड Me. आज हम बात करेंगे कि सप्लीमेंट्स जो है वो मेरे लिए ज़रूरी क्यों हैं। आप खुद एक बार डिसाइड कीजिए कि ये सप्लीमेंट्स क्या करते हैं, फिर उसके बाद आप सोचिए कि ये मेरे लिए ज़रूरी क्यों है। क्या मुझे Wellness की ज़रूरत है? आप खुद सोचिए, आप बाहर से हेल्दी तभी हो पाएंगे अगर आप अंदर से हेल्दी हैं। A healthy outside starts from inside. अगर आप अंदर से स्ट्रांग हैं, अंदर से हेल्दी हैं, तभी आप बाहर से स्ट्रांग, बाहर से हेल्दी हो पाएंगे। हमारा जो लाइफस्टाइल है वो कुछ इस तरीके का है। हमें ना तो हमारी नींद पूरी होती है, online businesses, online work from home, ये सब चीज़ों के चक्कर में, social media, फ़ोन्स, ये सब चीज़ों के चक्कर में हमारी जो नींद है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है। तो मैक्सिमम स्लीपलेस नाइट्स का आ, को हमें फेस करना पड़ता है। हमारा जो स्ट्रेस लेवल है वो बहुत बढ़ गया है। मेंटल स्ट्रेस जो है वो इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि आ, मतलब अनप्रिडिक्टेबल सिचुएशन दिखाई देती है हर तरफ। और ये पैंडेमिक ने तो इस चीज़ को थोड़ा सा और बढ़ा दिया है। मैक्सिमम जंक फूड या डीप फ्राई फूड जो है वो हमारे फूड का, हमारी लाइफ का, हमारे आ, सब चीज़ों का हिस्सा बन चुका है। मैक्सिमम हम लाइक करते हैं जंक फूड को खाना। लाइक हम टेस्ट के इतने दीवाने हो चुके हैं कि उसमें हम क्या जंक खा रहे हैं इसका हम ध्यान भी नहीं देते हैं। अनहेल्दी बेवरेजेस जो हैं ये तो हमारी जैसे लाइफस्टाइल का हिस्सा ही बन गया है। हमारे पुराने जो दादी नानी का टाइम था उस टाइम पे नींबू पानी या रूह अफ़ज़ा शरबत, बस इन्हीं चीज़ों को वैल्यू किया जाता था। लेकिन आज की डेट में तो ये चीज़ें कहीं दिखाई भी नहीं देती हैं। सबसे ज़्यादा वैल्यू किया जाता है कार्बोनेटेड ड्रिंक्स को। तो वो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जो हैं ये हमारी शायद डाइट का ही हिस्सा बन चुके हैं आज की डेट में। मल्टीटास्किंग तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आज की डेट में। हर इंसान को मल्टीटास्किंग करनी पड़ती है। अगर एक फ़ीमेल की लाइफ को देखें तो उसको तो आज की डेट में, आज इस पैंडेमिक लॉकडाउन के सिचुएशन में तो बहुत सारी चीज़ों में काम करना पड़ता है। वो उसको अपने वर्क फ्रॉम होम के सिनेरियो में काम भी करना है, उसको बच्चे स्कूल नहीं जा रहे तो उनकी ऑनलाइन क्लासेस है तो उसको भी अटेंड करना है, बच्चों का पेपर्स आ गए हैं तो उसको भी कैसे मैनेज करना है वो भी देखना है, घर का खाना भी बनाना है, मेड्स को नहीं बुला सकते तो घर का काम भी करना है। हर चीज़ जो है अगर देखी जाए तो जितना भी स्ट्रेस लेवल है, जितनी भी मल्टीटास्किंग है वो शायद फीमेल्स के ऊपर थोड़ी ज़्यादा आ गई है। पॉल्यूशन, यस, इसको भी हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं। हमारा जो सिटी है, जिस सिटी में हम रह रहे हैं, जिस वातावरण में हम रह रहे हैं, वहाँ पर हमें दूर दूर तक शायद ग्रीनरी दिखाई भी नहीं देती है। तो एक पॉल्यूशन लेवल जो है वो हमारा, हमारे शरीर को कैसे डिटीरियोरेट करता है, हमारी हेल्थ को कैसे डिटीरियोरेट करता है, ये इस सब इस सब के लिए मुझे शायद एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं है।
इसके अलावा हमारे जो अल्कोहल एंड स्मोकिंग की आदत है अपने पीयर ग्रुप में बैठकर या किसी भी तरीके से अपने आप को स्ट्रेस रिलीव करने के लिए हम अल्कोहल और स्मोकिंग की आदत अपने अंदर डाल लेते हैं। ये आदत एक बार आ तो जाती है लेकिन जाती नहीं है। ये आदत हमें बहुत सारे नुकसान दे जाती है। इस सिचुएशन में हम अपने आप को हेल्दी कैसे रख पाएँ, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है। हेल्दी लाइफस्टाइल किस चीज़ के साथ होता है? हेल्दी लाइफस्टाइल होता है अगर आपकी लाइफ में ये चार कॉर्नर स्टोन्स हैं। चार कॉर्नर स्टोन्स क्या हैं कि अगर आप अच्छा खाना खा रहे हैं, अच्छी डाइट ले रहे हैं, आप अपने फूड में मिनिमम से मिनिमम जो आप दिन में खाना खाते हैं उसका जो टू थर्ड हिस्सा है वो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का हो, या आप अपनी डाइट में हर वो ज़रूरी के न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं कि जो आपके शरीर की ज़रूरत है। अगर मैं इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से देखूं तो उन्होंने जो रिकमेंड किया है कि हमें वीक में दो बार सालमन फ़िश खानी चाहिए और हमें अपने डाइट में हर पर पर्सन के हिसाब से ऑलमोस्ट 800 से लेकर थाउजेंड ग्राम्स तक फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाने चाहिए। तो सोचिए क्या आप इतना सब कुछ ले पा रहे हैं? सेकंड है वेलबींग। मैं जो सिचुएशन में रह रही हूँ, जितने लोगों के साथ रह रही हूँ या मैं जितने आ, लोगों के कांटेक्ट में आ रही हूँ, क्या वो सब सिर्फ़ और सिर्फ पॉजिटिव बात कर पाते हैं? कहीं ना कहीं कोई ना कोई नेगेटिविटी तो मिल ही जाती है। एक्सरसाइज एक्सरसाइज कितनी मैं कर पाती हूँ? मैं नहीं कहती हूँ कि आप डेली बेसिस पे बहुत ज़ोर ज़बरदस्ती वाली एक्सरसाइजेज करिए, बट फिर भी डेली बेसिस पे चाहे आप सिंपल वॉक कीजिए, आधे घंटे की वॉक कीजिए, पंद्रह मिनट की वॉक कीजिए, या आप हल्की फुल्की एक्सरसाइजेज कीजिए। एक्सरसाइजेज ईजी योगा जो है वो जो आप घर में बैठकर अपने बेड पर बैठकर कर सकते हैं, वो ईजी योगा जो है वो ज़रूर कीजिए। अगर आप नहीं कर रहे हैं तब भी आपके लिए एक क्वेश्चन मार्क ज़रूर है। सप्लीमेंट्स, हम ज़्यादातर सोचते हैं कि हमें सप्लीमेंट्स की ज़रूरत ही नहीं है। सप्लीमेंट्स की ज़रूरत हमें इसलिए है क्योंकि आ, बहुत बार क्या होता है कि हम अपनी तरफ से तो बहुत अच्छी हेल्दी फूड खा रहे हैं, लेकिन उसके अंदर उतना न्यूट्रिएंट है जितना मुझे मेरे शरीर को ज़रूरत है। जब वो नहीं होता है तो उसके लिए सप्लीमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। ये जो सप्लीमेंट्स होते हैं ये आपकी डाइट के न्यूट्रिशनल गैप को फिल करने के लिए होते हैं। अगर आप इस न्यूट्रिशनल गैप को फिल कर पाते हैं तो वेल एंड गुड, अगर नहीं कर पाते हैं तो आज आपको देखना पड़ेगा कि आपके राउंड अबाउट आपको कितने अच्छे सप्लीमेंट्स हैं जो मिल रहे हैं। तो ये सब चीज़ों को करने के लिए मैं आपको एक छोटा सा टिप दूँगी कि आप अपने साथ किसी ना किसी फ्रेंड को या अपने फैमिली मेंबर को ज़रूर जोड़िए, जिसके साथ आप ये फोर कॉर्नर स्टोन्स को Study कीजिए और फोर कॉर्नर स्टोन्स को अपनी ज़िंदगी में लेकर आइए। और एक आप ये कह सकते हैं कि एक हेल्दी कंपटीशन या एक हेल्दी एक सिस्टम बना सकते हैं आप अपने अपनी फ्रेंडशिप का या अपनी फैमिली मेंबर के साथ, जिससे आप अपने लाइफ में ये चार कॉर्नर स्टोन्स को जगह दे सकते हैं। आज हम बात करेंगे Oriflame के Wellness सप्लीमेंट्स के बारे में। सबसे पहला है Omega 3। Omega 3 जो है Oriflame के जो Wellness कैटेगरी है, इसमें सबसे ज़्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट है। Omega 3 की आज की डेट में आपको लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे डॉक्टर्स आज की डेट में रिकमेंड भी करते हैं, बहुत सारे लोग अवेयर भी हैं Omega 3 को लेकर। ओमेगा Omega 3 की डिफिशियंसी किन में हो सकती है? अगर आपके शरीर में किसी भी हिस्से में किसी भी तरह का कोई इस तरीके का दर्द हो रहा है, आपकी बॉडी में इन्फ्लामेशन आ रही है, तो येस आपके शरीर में Omega 3 की कमी है। क्योंकि Omega 3 जो है वो हमारा शरीर नहीं बनाता है, ये हमें बाहर से ही लेना पड़ता है। अगर मेरी मैं अपनी स्किन की बहुत अच्छे से केयर कर रही हूँ, लेकिन फिर भी मेरी स्किन में कोई ना कोई प्रॉब्लम दिखाई देती है। अगर मैं अच्छी डाइट खा रही हूँ लेकिन फिर भी मेरे बाल बहुत झड़ रहे हैं, मेरे बालों में बिना बात के रूसी आ रही है, मैं मैं डेली बेसिस पे अपने बालों को साफ़ करती हूँ लेकिन मेरी डैंड्रफ जो है वो नहीं जा रही है, मेरे जो नेल्स हैं वो ब्रिटल हो रहे हैं, ये ये बढ़ते ही नहीं हैं, थोड़े से बढ़ते हैं तो टूट जाते हैं। अगर आपको ये सारे सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं तो आपके अंदर Omega 3 की कमी है। आज की डेट में आपको आपकी कंसंट्रेशन लेवल को मेंटेन करने के लिए, आपकी मेमोरी को शार्प करने के लिए, आपके कि आपकी हर चीज़ की ज़रूरत के लिए Omega 3 जो है वो आपको आ, सिर के बालों से लेकर पैरों के नाखूनों तक मैं कहूँ तो आपके शरीर के सारे अंगों को सुचारू रूप से चलाने के लिए Omega 3 की ज़रूरत है। Omega 3 जो है ये हमें कहाँ कहाँ से मिलता है? ये सब चीज़ें हैं जहाँ से हमें Omega 3 मिल जाता है। आ, बहुत सारे सोर्सेज हैं Omega 3 को मिलने के, Omega 3 को लेने के, बहुत सारे वेजिटेरियन सोर्सेज भी हैं, बहुत सारे नॉन वेजिटेरियन सोर्सेज भी हैं। लेकिन आ, आपको समझना चाहिए कि मुझे किस तरह का Omega 3 लेना है। जिस Omega 3 में ईपीए और डीएचए नाम का फ़ैट हो और जो अपनी जो चेन सिस्टम है उसको सही चेन बना रहा हो, वो Omega 3 आपको लेने की ज़रूरत है। आ, कई बार क्या होता है कि हम कहते हैं हमने फ़िश खा लिया तो हमें Omega 3 की ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्या जो आपने फ़िश खाई है उसके अंदर ईपीए और डीएचए की चेन कंप्लीट हुई? क्वेश्चन मार्क है। अगर वो आपके खाने पर भी वो चेन कंप्लीट नहीं है तो वो खाना ना खाना एक बराबर हो जाता है।
मैं इसको गोल्डन कैप्सूल्स कहती हूँ। गोल्डन कैप्सूल्स वो चीज़ है जो आपके शरीर के अंदर एक ऐसा ऐसी रोशनी पैदा कर देते हैं, ऐसी चमक पैदा कर देते हैं जो आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने का काम भी करते हैं। अब एक और क्वेश्चन है कि मार्केट में इतने सारे सस्ते और इतने अच्छे Omega 3 मिल रहे हैं तो मैं Oriflame का Omega 3 क्यों लूँ? बिल्कुल, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर ये है कि आप पहले चेक कीजिए कि Omega 3 आप जो ले रहे हैं उसके इंग्रेडिएंट क्या हैं, उसके सोर्सेज क्या हैं। जो दो तीन सौ रुपये पे मिलने वाला Omega 3 है तो वो Omega 3 जो है वो फ़िश ऑयल से नहीं बना हुआ, वो सिंपल किसी भी ऑयल में कुछ भी मिलाकर आपको दे दिया गया है जस्ट टू सेव मनी। अगर आप सस्ते की तरफ भागेंगे, सस्ता रोए महंगा रोए एक बार, सस्ता रोए बार बार, यस, ये आपकी सिचुएशन कभी भी हो सकती है। They are not aware about, about your health, but आपको वो सस्ते के लालच में शायद कुछ भी गलत दे सकते हैं। जो आपको Omega 3 मिलते हैं सात सौ रुपये से लेके बारह सौ रुपये के बीच में मिलते हैं, उनमें कोई ऐसा नहीं होगा, हो सकता है वो फ़िश ऑयल ही हो, लेकिन उसमें फिल्ट्रेशन का क्वेश्चन ज़रूर रहेगा। आपको जो Omega 3 मिल रहा है उसकी फाइव फिल्ट्रेशन अगर नहीं हो रही है तो भी वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपके शरीर में जाकर आपको नुकसान पहुंचाएगा। Oriflame के प्रोडक्ट्स जो हैं ये क्यों सेफ़ हैं, इसके बारे में भी हमें जान लेना बहुत ज़रूरी है। हमें ये कुछ सर्टिफिकेशंस हैं जो एक साथ मिल रखी हैं। हर जगह आपको, हर कंपनी को इतनी सारी सर्टिफिकेशंस नहीं मिलती हैं। हमें जीएमपी की सर्टिफिकेशन मिली है, ये इसका मतलब है गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस, यानी कि हमारे जो प्लांट्स हैं वहाँ पर जो मैन्युफैक्चरिंग की जाती है वो जिस तरीके से की जाती है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके की मैन्युफैक्चरिंग है, जहाँ पर कोई भी हैज़र्ड नहीं है। हैकअप जो है ये भी एक स्वीडिश सर्टिफिकेशन है जो बहुत स्ट्रिक्ट सर्टिफिकेशन है, जहाँ पर आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी को चेक किया जाता है। स्वीडिश स्टैंडर्ड्स जो हैं ये सबसे स्ट्रिक्ट स्टैंडर्ड्स माने गए हैं। हमें नॉन जीएमओ की भी सर्टिफिकेशन मिली है, यानी कि हमने हमारे किसी भी प्रोडक्ट में कोई भी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म नहीं है। ये इतनी सारी सर्टिफिकेशंस प्रूव करता है कि हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत सारे सेफ़ प्रोडक्ट्स हैं। नेक्स्ट हमारा प्रोडक्ट आता है, सेकंड प्रोडक्ट है, मेरा ऑल टाइम फेवरेट है ये प्रोडक्ट, इसको हम कहते हैं प्रोटीन प्रोटेक्शन। प्रोटीन की ज़रूरत हमारे शरीर में क्यों होती है? प्रोटीन जो है वो हमारे शरीर की वियर एंड टीयर के लिए ज़रूरी होता है।
ये वेयर एंड टीयर जो है हमारे शरीर में होती रहती है किसी न किसी तरह से। अगर हमने बचपन में पढ़ा है कि हमारा शरीर जो है वो एक मशीन है तो गलत नहीं है। तो मशीन में तो वेयर एंड टीयर होती रहती है ना फिर। तो उस वेयर एंड टीयर को हील अप करने के लिए, उस वेयर एंड टीयर को ठीक करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है प्रोटीन की। अगर मैं अपनी डाइट में प्रोटीन की इनटेक को सही कर लेती हूँ तो भी मैं अपने लिए बहुत अच्छी हेल्थ मेंटेन कर पाती हूँ। अब मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर इस प्रोडक्ट में हमारे क्या-क्या सोर्सेज लिए गए हैं। Oriflame के प्रोटीन शेक में हमारे पास थ्री सोर्सेज ऑफ प्रोटीन है, peas, whey, milk and soya. ये तीन सोर्सेज ऑफ प्रोटीन जो हैं ये आपको आ, बहुत अच्छे से, बहुत डिफ्रेंशिएट तरीके से प्रोटीन्स देते हैं, क्योंकि डिफरेंट सोर्सेज के हो, से होने के कारण आपके अंदर प्रोटीन की जो कमी है उसको पूरा करते हैं और ये आपको हेल्दी प्रोटीन्स मिलते हैं। इसके साथ साथ इसमें डाला गया है rose hip, green apple and sugar beet. ये तीनों चीज़ें जो हैं ये फाइबर का काम करती हैं। फाइबर जो है वो उतना ही ज़रूरी है हमारे शरीर के लिए जितना प्रोटीन ज़रूरी है। प्रोटीन हमारे शरीर में अगर वेयर एंड टीयर करता है तो फाइबर हमारे शरीर में हमारे जो वेस्ट है उसको एक्सट्रैक्ट करने में, उसको उसकी एक्सक्रीशन का काम जो है वो फाइबर के थ्रू ही होता है। वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने का काम जो है वो फाइबर करता है। तो Oriflame का अगर आप प्रोटीन शेक लेते हैं तो आप अपने लिए एक हेल्दी प्रोटीन और एक हेल्दी फाइबर जो है वो अपने लिए ज़रूर ले जाते हैं। और इसमें मैं आपको यहाँ पर मेंशन करना चाहूँगी कि एक स्कूप जो न्यूट्री शेक है उसमें आपको सेवन ग्राम्स प्रोटीन मिलता है और 1.5 ग्राम फाइबर मिलता है, जो आपके शरीर की डेली नीड को पूरा करता है। आगे बढ़ती हूँ ये बताने के लिए कि ये जो न्यूट्री शेक है ये किसने बनाया। न्यूट्री शेक बनाने के पीछे जो साइंस है वो क्या है। ये डॉक्टर स्टिक स्टीन हैं जिन्होंने इस न्यूट्री शेक को बनाया है। इन्होंने इनके पास 35 इयर्स का एक्सपीरियंस है। इग्लोसा लाइफ कम्युनिटी जो है उसके इंचार्ज हैं ये, वो लाइफ कम्युनिटी बनाने बनाने वाले डॉक्टर स्टिक स्टीन हैं। इन्होंने ये प्रोडक्ट जो बनाया था अपने पेशेंट्स के लिए बनाया था जिनकी रिकवरी इनको चाहिए थी। जो डॉक्टर स्टिक स्टीन जो है वो liver, heart and lung transplant के लिए जाने जाते हैं। इनका गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम भी दर्ज है।
और ये एक ऐसे डॉक्टर हैं जिन, जिनको जाना जाता है इस प्रोडक्ट की इन्वेंशन के लिए। उन्होंने ये प्रोडक्ट बनाया था ताकि वो अपने पेशेंट्स को एक हेल्दी डाइट दे सकें। लेकिन उन्होंने देखा कि इस इस प्रोडक्ट को उनको देने से उनकी रिकवरी जो है वो फास्ट हो गई। तो फिर उन्होंने ये प्रोडक्ट अपने team के ऊपर ट्राई किया तो उन्हें दिखाई दिया कि उनकी team का में लोग जो हैं वो बीमार कम होने लग गए और साथ ही साथ उनका एनर्जी लेवल जो है वो बहुत बढ़ गया। Then he introduce this product to the to queen of Sweden जिन्होंने इसको रिकमेंड किया Oriflame के साथ। uh, तब हमारा ये प्रोडक्ट Oriflame के साथ टाई अप होकर हमारे पास आया and we are blessed that we are Oriflamians and Oriflame होने के मेंबर होने के साथ साथ हमें ये जो प्रोडक्ट है ये हमें मिला। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आपकी हेल्थ को इम्प्रूव तो करता ही करता है। अगर आप बीमार हैं तो आपकी हेल्थ को, आपकी रिकवरी को भी ये फास्ट करता है। ये प्रोडक्ट बूस्ट करता है आपके अंदर एनर्जी को। ये प्रोडक्ट फोकस बढ़ाता है आपका, आपके आपके कंसंट्रेशन लेवल को इंक्रीज़ करता है। जितनी आपको फाइबर और प्रोटीन की ज़रूरत है पूरे दिन में, ये उस गैप को कंप्लीट करता है। ये इससे भी ख़ास बात ये है कि ये प्रोडक्ट जो है, ये हंगर एंड क्रेविंग्स को भी दूर करता है। इसका, इस प्रोडक्ट का ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो 40 से लेकर 43 के बीच में है, जिसके कारण ये आपको लॉन्ग टर्म तक एनर्जी देता है और आपको जो फालतू की क्रेविंग्स होती हैं, बिना बात के मुँह में कुछ डालने की इच्छा होती है, उस चीज़ को भी ये ख़त्म करता है। नेक्स्ट प्रोडक्ट है हमारा Swedish beauty complex. Swedish beauty complex एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको आज की डेट में मैं किंग ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स कहूँ तो गलत नहीं है। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आज की पैंडेमिक की सिचुएशन में बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहा है। इसकी ज़रूरत किसको है? जब भी हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं, हर इंसान जो है वो ऑक्सीजन लेता है। कोई भी दुनिया में आपको ऐसा इंसान नहीं मिलेगा जो ऑक्सीजन नहीं लेता। अगर आप ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हैं तो आपके ऑक्सीजन इनहेल करने के साथ साथ बहुत सारे फ्री रेडिकल्स हैं जो आपके स्किन के, आपके शरीर के अंदर, आपके सांस के द्वारा चले जाते हैं। ये जब फ्री रेडिकल्स आपके शरीर में अंदर जाते हैं तो अंदर जाकर ये बहुत बड़ा उत्पात मचाते हैं। यानी ये फ्री रेडिकल्स जो हैं ये आपके शरीर के अंदर जो ऑक्सीजन की सप्लाई है उसको रोकते हैं। ये बहुत सारे आपके शरीर के अंदर जो रोग विरोधक तत्व होते हैं उनको ख़त्म करने का काम करते हैं। ये एंटी ये ऑक्सीडेंट्स जो हैं, फ्री रेडिकल्स जो हैं, ये आपके शरीर के जो सेल्स हैं उनको डिटीरियोरेट करने का काम करते हैं। तो अगर आप सांस ले रहे हैं तो आप फ्री रेडिकल्स को अपने अंदर इनहेल कर रहे हैं। अगर आप फ्री रेडिकल्स को अपने अंदर इनहेल कर रहे हैं तो आपके शरीर के अंदर जो रोग से लड़ने की क्षमता है वो ख़त्म हो रही है, यानी आपकी immunity जो है वो लूज़ हो रही है। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे हमारी immunity भी वीक हो जाती है। अब इस पैंडेमिक में शायद आपने ये शब्द का बहुत बार इस्तेमाल आ, सुना होगा, immunity बढ़ाओ, immunity बढ़ाओ, immunity बढ़ाओ, क्योंकि immunity अगर आपकी स्ट्रांग है तो कोई भी वायरस अटैक जो है वो आपके ऊपर असर नहीं कर सकता। अगर आपकी immunity स्ट्रांग है तो आपके शरीर के अंदर रोग विरोधक तत्व स्ट्रांग हो जाते हैं। अगर आपके शरीर के अंदर रोग विरोधक तत्व जो है वो स्ट्रांग हो जाते हैं तो आपके शरीर के अंदर एक कैपेसिटी बन जाती है जिससे आप किसी भी तरह की बीमारी के साथ फाइट कर सकते हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपको इसकी इस एक ऐसे प्रोडक्ट की ज़रूरत है जो आपके शरीर के अंदर रोग विरोधक तत्वों को बढ़ा दे, तो आप डेफिनेटली एंटीऑक्सीडेंट्स लेना चाहेंगे। आपको इसका मैं एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ। क्या आपने कभी देखा है कि आपने सेब को काट कर रखा और वो ब्राउन हो गया? वो ब्राउन कैसे हो गया? ऐसे कैसे ब्राउन हो गया? मैंने काटा है तो वो ब्राउन क्यों हुआ? क्या चीज़ है जिसके कारण वो वो जो आ, सेब है वो ब्राउन हो गया? क्योंकि उसके अंदर, उसके ऊपर हवा में मिले हुए फ्री रेडिकल्स जो हैं वो अटैक कर गए और वो जो है ऊपर से उसकी लेयर जो है वो ख़राब हो गई। सेम यही होता है हमारे बॉडी के सेल्स के साथ। हमारे बॉडी के सेल्स के ऊपर जब फ्री रेडिकल्स अपनी एक लेयर बना देते हैं तो वो उसको, उसके न्यूट्रिएंट्स को खाकर उसको उसकी कैपेसिटी को, उसकी जो एक ताकत है उसको ख़त्म करने का काम करते हैं। लेकिन जब हम एंटीऑक्सीडेंट्स ले लेते हैं तो एंटीऑक्सीडेंट्स क्या करते हैं, वो उस सेल के ऊपर एक परत बना देते हैं जिससे ये फ्री रेडिकल्स उसके ऊपर अटैक नहीं कर पाते हैं। ये फ्री रेडिकल्स, ये वायरस जो है, ये उसके ऊपर किसी भी तरह का कोई अटैक नहीं कर पाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप किसी भी तरीके के बैक्टीरिया या वायरस या फ्री रेडिकल के अटैक से अपने आप को बचाएं तो यस, आपको ज़रूरत है एंटीऑक्सीडेंट्स की। आ, मैं यहाँ एक बात और बताना चाहूँगी।
ये एक ऐसा एंटीऑक्सीडेंट है जो अभी तक आपने शायद एंटीऑक्सीडेंट्स के बारे में बहुत सुना होगा, ये भी सुना होगा कि क्या क्या एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। आपने सुना होगा विटामिन ए के बारे में, विटामिन ई के बारे में या विटामिन सी के बारे में। तो मैं यहाँ बताना चाहूँगी एस्टाज़ैंथिन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट जो अभी हाल ही में Oriflame के जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने ईजाद किया है इसको, उन्होंने बताया है कि विटामिन ए से ये थाउजेंड टाइम्स, विटामिन सी से five thousand times and vitamin E से five hundred times strong anti ये एंटीऑक्सीडेंट है। तो अगर इतना स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट मुझे एक कैप्सूल में मिल रहा है तो मैं अपनी बॉडी की immunity को बहुत अच्छे से इम्प्रूव कर सकता हूँ। ये प्रोडक्ट आपकी स्किन को इम्प्रूव करता है, आपकी एंड्योरेंस को इम्प्रूव करता है, आपके शरीर में आपके जो बॉडी की जो हेल्थ है उसको और ज़्यादा बूस्ट करता है और आपके अंदर इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, आपके इम्यून सिस्टम को ताकतवर बनाता है, आपके इम्यून सिस्टम को इस तरह से बनाता है कि वो वायरस अटैक के आगे बहुत अच्छे से रिस्पॉन्ड कर सकें। तो यहाँ मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगी, ये जो फेमस सेलिब्रिटी आपको दिखाई दे रही हैं ये मैडोना है। मैडोना ने तकरीबन बहुत साल पहले, बहुत पुराना ये आर्टिकल है, उन्होंने बहुत पहले ये मेंशन किया था कि हम लोगों को अपनी ग्लो को मेंटेन करना होता है, हमें अपनी immunity को भी मेंटेन करना होता है, हमें अपने चेहरे की ग्लो, हमारा तो काम ही सारा आ, मतलब पॉम्प एंड शो वाला होता है, तो हमें अपनी अपनी फिगर, अपने स्किन को बहुत इम्प्रूव करना पड़ता है। तो उसके लिए मैं सबसे ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स पे भरोसा करती हूँ। ये बहुत पुराना आर्टिकल है, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि Oriflame का जो एंटीऑक्सीडेंट है ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, इनमें कोई भी प्रिजर्वेटिव्स का इस्तेमाल नहीं किया गया और ये किंग ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स है। लाइफ जो है वो अपने आप को ढूँढने में नहीं है, लाइफ जो है वो क्रिएट की जाती है, अपने आप को क्रिएट कीजिए। This is all about from my side. अब आप देखिए आपको किस सप्लीमेंट की ज़रूरत है और क्यों ज़रूरत है। Thank you so much for watching Archana Rajesh Jain.